Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. आपको याद होगा कि 26 तारीख को Israel के एयरफोर्स के द्वारा Tehran के आसपास कुछ सेलेक्टेड मिलिट्री बेसेस के ऊपर अटैक किया जाता है, जिस अटैक के बाद Israel के एयरफोर्स के द्वारा बढ़ चढ़कर ये क्लेम होता है, जहां पे वो कहते हैं कि उन्होंने ईरान के बहुत सारे मिलिट्री बेसेस को टारगेट किया है, जिसमें उनको काफी मैसिव डैमेज हुआ है। जिसके रिस्पॉन्स में ईरान के द्वारा कहा जाता है कि Israel के एयरफोर्स के द्वारा एयर स्ट्राइक तो किया गया, लेकिन उस एयर स्ट्राइक में ईरान के मिलिट्री को बेयर मिनिमम डैमेज या ना के बराबर डैमेज हुआ है। और इसी बीच जब तक ईरान और Israel क्लेम और काउंटर क्लेम वाला गेम खेल रहे थे, तो उसी वक्त एक और रिपोर्ट पब्लिश होती है जहां पे यह बताया जाता है कि Israel ईरान के ऊपर कब अटैक करेगा, किन लोकेशंस पे अटैक करेगा और पॉसिबली उसको कितना डैमेज होगा। ऑलमोस्ट इन सभी चीज की जो जानकारी थी वो ईरान को पहले ही थी। यानी कि अगर इसको हम बहुत ही आसान शब्दों में समझें तो Israel और ईरान के बीच में पहले ही मैच फिक्स हो चुकी थी। ये है हमारे सामने मैप, जिसकी मदद से हम कुछ बेसिक बातों को समझेंगे। तो यहाँ पे अगर हम सिर्फ दो सिचुएशन को इमेजिन करते हैं और एक एग्जाम्पल को लेते हैं जो 26 तारीख को स्ट्राइक किया गया Israel के एयरफोर्स के द्वारा, उसको यहाँ पे हमें दिख रहा है Israel और यहाँ पे है ईरान। तो अगर किसी भी तरीके से Israel अपने एयरफोर्स का इस्तेमाल करता है तो कम से कम उसे दो या तीन देशों का जो एयर स्पेस है वो यूज करना पड़ेगा। तो जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक इराक ने बहुत ही स्ट्रांग प्रतिक्रिया व्यक्त की है, जहां पे उन्होंने कहा है कि Israel के एयरफोर्स के द्वारा उनका एयर स्पेस को यूज किया गया बिना उनके परमिशन का। अब ये एग्जैक्टली कह पाना मुश्किल है कि क्या सच में इराक को नहीं मालूम था कि उसका एयर स्पेस को यूज किया जाएगा Israel के एयरफोर्स के द्वारा। और जहां तक हम बात करें इराक के बारे में, तो जो प्रेजेंट सिचुएशन हो रखा है इराक का, वहां पे यूएस अपना मिलिट्री बेस बना के रखा है और साथ में बीते कुछ सालों में चाइना भर भर के इन्वेस्टमेंट किया है इराक में या इनफैक्ट पूरे मिडिल ईस्ट में। तो यहाँ पे जो कहने का मतलब है वो ये है कि आने वाले कुछ सालों में हमें ये देखने को मिल सकता है कि इराक यूएस और चाइना के बीच में एक बैटल ग्राउंड की तरह उभर के आएगा। और 26 तारीख को जो अटैक की गई थी Israel के एयरफोर्स के द्वारा, वो कुछ Tehran के आसपास के रीजन में की गई थी। अब जो 26 तारीख को Israel के द्वारा ईरान पे अटैक किया गया, इसके रिगार्डिंग कुछ इंडिपेंडेंट रिपोर्ट्स आ रहे हैं, जिसकी मदद से ये मालूम पड़ रहा कि जिन सब साइट्स के ऊपर अटैक किया गया था वो सारे साइट्स जो थे वो ईरान के द्वारा इस्तेमाल तो किए जा रहे थे, लेकिन ऐसा मालूम पड़ता है कि वो सारे उतने एक्टिव पोजीशन में नहीं थे। इसका क्या मतलब हुआ? तो फॉर एग्जाम्पल आप ये मान लो कि आप कोई एक एबीसी कंपनी हो और आपके पास 5-6 वेयर हाउसेस हैं, लेकिन आपका जो मेन इस्तेमाल है वो 2-3 वेयर हाउस ही आप इस्तेमाल में करते हो, लेकिन आपके पास कुछ और भी वेयर हाउसेस है जो एक्स्ट्रा पड़े हुए हैं जिसका इस्तेमाल उतने एक्टिव तरीके से नहीं होता है। तो जो रिपोर्ट्स कह रहे हैं उसके हिसाब से उन्हीं सब एरियाज को टारगेट किया गया है जो उतने एक्टिव तरीके से ऑपरेट नहीं हो रहे थे। तो यहां से ये सिचुएशन डेवलप होता है जहां पे Israel ये दिखा भी दिया कि वो ईरान के ऊपर अटैक भी कर दिया और किसी भी तरीके से जो एक अक्टूबर को ईरान के द्वारा अटैक किया गया था Israel पे, उसका वो बदला भी ले लिया और साथ में बेंजामिन नेतन्याहू अपने लोगों के सामने थोड़े से वो हीरो भी बन गए। तो कहने का मतलब है कि Israel का भी मकसद पूरा हो गया, ईरान का भी मकसद पूरा हो गया और इन दोनों देशों के जो लीडर्स थे वो अपने अपने देश में टू अ ग्रेट एक्सटेंट वो हीरो बन गए। अगर Israel को सच में ईरान के ऊपर अटैक करना होता तो वो कम से कम एक या दो साइट्स को चुनता जो बहुत ही एक्टिव तरीके से इस्तेमाल हो रहे हैं और इस पूरे अटैक में सिर्फ दो ईरानियन सोल्जर्स मारे गए। तो इस चीज से भी अंदाजा लगाया जा सकता है कि अगर ये अटैक सच में इतना मैसिव होता जितना बेंजामिन नेतन्याहू दिखा रहे हैं या बता रहे हैं, तो इसमें जो कैजुअलिटीज होता वो सच में काफी हाई इन नंबर्स होता। चाहे हम बात कर ले Israel का या ईरान का, तो इन दोनों को मालूम है कि हमें एक थ्रेशहोल्ड के बाद अधिक अटैक नहीं करना है, क्योंकि दोनों को डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि मामला हाथ से बाहर निकल जाए। और साथ में जब कुछ एक्सपर्ट से Israel के द्वारा ईरान के ऊपर रिसेंट अटैक के बारे में पूछा गया तो उनका ये कहना था कि Israel के द्वारा अटैक तो किया गया, लेकिन उस अटैक में ईरान को बहुत डैमेज हुआ है ऐसा कुछ हमें दिख नहीं रहा, यानी कि जो एविडेंसेस है उसके हिसाब से ये नहीं मालूम चल रहा कि ईरान को बहुत डैमेज हुआ है। उन्हीं में से एक एक्सपर्ट है जिनका नाम है David Albright, ये यूनाइटेड नेशंस के weapons inspector हैं जिनका काफी अच्छा रेपुटेशन है, तो उनका भी कुछ यही कहना था एग्जैक्टली। और खास करके Israel जो क्लेम कर रहा कि वो ईरान के न्यूक्लियर फैसिलिटी को टारगेट किया है, वो न्यूक्लियर फैसिलिटी साल 2003 में ही बंद हो चुका था। तो कहने का अगेन वहीं पे मतलब है, अटैक्स हुए हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसे डैमेज पहुंचा है, लेकिन जो क्लेम Israel के द्वारा किया जा रहा कि उन्होंने बहुत बड़ा डैमेज किया है ये नहीं है। लेकिन यहां से हम ये भी ना समझे कि ईरान को डैमेज ही नहीं हुआ है। अगर आपके पास वेयर हाउस होता है तो आप उस वेयर हाउस का इस्तेमाल करते हैं, वहां पे आप वेपन्स वगैरह को स्टोर करते हैं और दोबारा से उतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने में काफी वक्त लगता है। तो यहां से अगर हम बहुत ही आसान शब्दों में समझना चाहें तो हमें दो बात समझ में आती है। सबसे पहली बात कि ये जो क्लेम किया जा रहा कि Israel और ईरान के बीच में पहले ही मैच फिक्स हो रखा था, इसके पॉसिबिलिटीज काफी हैं। वहीं पे जो Israel बार बार ये क्लेम कर रहा, खास करके इनके एयरफोर्स और बेंजामिन नेतन्याहू, कि ईरान को बहुत ही मैसिव डैमेज पहुंचा है, वैसा होता हुआ नहीं दिख रहा। और ठीक उसके विपरीत जो ईरान ये क्लेम कर रहा कि उनको ना के बराबर डैमेज पहुंचा है, ये भी नहीं हुआ है, यानी कि ईरान को भी डैमेज पहुंचा है। और जब पिछले साल हमास Israel के ऊपर अटैक करता है तो वो लगभग 250 लोगों को अपने साथ बंदी बना के लेके जाता है, जिसके बारे में अब ये कह पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है कि कितने लोग अब तक जिंदा बचे होंगे। लेकिन एक चीज तो बहुत ही श्योर है कि किसी भी तरीके से हमास सारे हॉस्टेजेस को वो नहीं मारेगा। इसके पीछे का वजह है कि साल 2011 में जब याह्या सिनवार को Israel के जेल से जब छुड़वाया जाता है तो उसके बदले में हमास के पास एक Israel के सोल्जर होते हैं, जिसके बदले में Israel को लगभग 1230 पैलेस्टीनियंस को छोड़ना पड़ता है जो उनके जेल में बंद रहते हैं। तो यहाँ से भी हमें समझ में आ जाता है कि हॉस्टेजेस को जिंदा रखना हमास के लिए कितना ज़रूरी है। और जहां तक बात किया जाए पीस प्रोसेस या सीज फायर के बारे में, तो कुछ देशों का यहाँ पे बहुत ही एक्टिव पार्टिसिपेशन है, जैसे कि कतर हो गया, इजिप्ट हो गया। और अगर आप इस पूरे इसराइल और पैलेस्टीन के कॉन्फ्लिक्ट के बारे में अगर आप पढ़ेंगे तो आपको ये समझ में नहीं आएगा कि एग्जैक्टली इजिप्ट करना क्या चाहता है। कभी ये इसराइल के खिलाफ कुछ कहता है, कभी सपोर्ट में कहता है, कभी ये वही करता है या कहता है जो यूएस इसको कहने के लिए करता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.